Hello everyone, welcome to our channel. हमारी आज की वीडियो का टॉपिक है ध्वनि प्रदूषण पर निबंध। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम ध्वनि प्रदूषण पर स्लोगन्स के साथ प्रभावशाली तरीके से निबंध लिखना सीखेंगे। तो चलिए इसके हेडिंग्स देख लेते हैं कि कौन-कौन सी जानकारी हम इसमें इंक्लूड करने वाले हैं। सबसे पहले हम लिखेंगे प्रस्तावना, देन हम लिखेंगे ध्वनि प्रदूषण से अभिप्राय, इसमें हम ध्वनि प्रदूषण का अर्थ बताएंगे। देन हम लिखेंगे ध्वनि प्रदूषण के कारण, ध्वनि प्रदूषण के दुष्परिणाम, ध्वनि प्रदूषण से बचाव के उपाय और उपसंहार। तो चलिए एक प्रभावशाली स्लोगन के साथ निबंध लिखना शुरू करते हैं। हमारा स्लोगन है, ध्वनि प्रदूषण पर रोक लगाएं, श्रवण शक्ति को तेज बनाएं। देन प्रस्तावना। ध्वनि प्रदूषण की समस्या बहुत ही खतरनाक समस्या है जो भारत के साथ-साथ विश्व भर में फैल रही है। ध्वनि प्रदूषण अन्य प्रदूषणों के समान ही हानिकारक होता है। ध्वनि प्रदूषण वातावरण में अत्यधिक शोरगुल को दर्शाता है। ध्वनि प्रदूषण से न केवल मानव जाति बल्कि अन्य जीव जंतुओं को भी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। देन हम लिखेंगे अपना नेक्स्ट हेडिंग, ध्वनि प्रदूषण से अभिप्राय। अत्यधिक तेज ध्वनि जो हमारे कानों के लिए असहनीय हो जाती है, हमारी सुनने की क्षमता पर बुरा प्रभाव डालती है। ध्वनि दो प्रकार की होती है, एक जिसे हमारे कान आसानी से बिना किसी परेशानी के सुन सकते हैं और दूसरी जिसे हमारे कान बर्दाश्त नहीं कर सकते, जैसे कि पटाखों की आवाज़, अत्यधिक ऊंचा संगीत, गाड़ियों के तेज हॉर्न इत्यादि। इस प्रकार की तेज ध्वनि हमारे लिए बहुत ही हानिकारक होती है और ध्वनि प्रदूषण कहलाती है। ध्वनि प्रदूषण के कारण। ध्वनि प्रदूषण होने के असंख्य कारण हैं। आधुनिक और औद्योगिक विकास ध्वनि प्रदूषण में वृद्धि का मुख्य कारण है। कारखानों में मशीनों के चलने से तेज आवाज़ उत्पन्न होती है जो ध्वनि प्रदूषण करती है। वाहनों के चलने से भी ध्वनि उत्पन्न होती है। टीवी, म्यूजिक सिस्टम जैसे मनोरंजन के साधनों से उत्पन्न तीव्र ध्वनि से शोर होता है। विवाह, मेले और सामाजिक आयोजनों में लाउडस्पीकर और जनरेटर भी ध्वनि प्रदूषण करते हैं। इसके अलावा निर्माण कार्यों में मशीनों और औजारों के प्रयोग से ध्वनि प्रदूषण बढ़ता है। आतिशबाजी वायु प्रदूषण के साथ ध्वनि प्रदूषण भी करती है। नेक्स्ट हेडिंग है ध्वनि प्रदूषण के दुष्परिणाम। पर्यावरण में अवांछित ध्वनि, जिसे ध्वनि प्रदूषण कहा जाता है, स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होता है तथा बहरेपन व मानसिक तनाव की समस्या उत्पन्न करता है। इसके कारण मानव के व्यवहार में चिड़चिड़ापन देखा गया है। अवांछित तेज शोर से कान के पर्दों का खराब होना, कान में दर्द आदि समस्याएं जन्म लेती हैं। समुद्री जानवर भी इससे अछूते नहीं हैं। पानी में पनडुब्बी और समुद्री जहाज़ों की ध्वनि के कारण ध्वनि प्रदूषण होता है। मुख्यतः व्हेल और डॉल्फिन आदि की मृत्यु का कारण ध्वनि प्रदूषण बन जाता है, क्योंकि वो भोजन खोजने, खुद को बचाने और पानी में जीने के लिए सुनने की अक्षमता का ही प्रयोग करती हैं। ध्वनि प्रदूषण के परिणाम बहुत अधिक खतरनाक हैं और निकट भविष्य में चिंता का विषय बन रहे हैं। नेक्स्ट हमारा हेडिंग है ध्वनि प्रदूषण से बचाव के उपाय। ध्वनि प्रदूषण से निजात पाने हेतु आम नागरिक तथा सरकार के संयुक्त प्रयासों की आवश्यकता है। इसके लिए ध्वनि और शोर की तीव्रता पर रोक लगानी होगी। अत्यधिक प्रेशर वाले हॉर्न पर रोक लगाई जाए, ट्रैफिक का संचालन सही ढंग से हो ताकि हॉर्न कम से कम बजाया जाए। सार्वजनिक वाहनों का प्रयोग करने से भी शोरगुल में कमी आएगी। हरे पौधे ध्वनि की तीव्रता को 10 से 15 डीबी तक कम कर सकते हैं, अतः हरे पौधे अधिक से अधिक लगाए जाने चाहिए। देन उपसंहार। ध्वनि प्रदूषण एक अत्यंत खतरनाक परिस्थिति है। ध्वनि प्रदूषण शहरी क्षेत्रों के साथ ही ग्रामीण क्षेत्रों के लोगों को भी प्रभावित कर रहा है। इसे नियंत्रित करने हेतु उपायों को अपनाने की अति आवश्यकता है। इसके लिए जन जन को जागरूक कर प्रयत्न किए जाने चाहिए। देन हम लास्ट में फिर से एक स्लोगन लिखेंगे जो जागरूकता को बढ़ाएगा। ध्वनि प्रदूषण से बढ़ता तनाव, वातावरण को बनाए साफ। कि ध्वनि प्रदूषण से तनाव बढ़ता है, इसलिए हमें अपने वातावरण को साफ बनाना चाहिए, यानी कि ध्वनि प्रदूषण कम से कम उत्पन्न हो, ऐसा हमें प्रयास करते रहना चाहिए। तो फ्रेंड्स, इस प्रकार से आप ध्वनि प्रदूषण पर एक प्रभावशाली निबंध लिख सकते हैं। यह वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो हेल्पफुल हो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।